जब हमारा नी का राउंड कोई फ्रैक्चर होता है, कोई इंजरी होती है और दो से तीन माह गुजर चुके हैं तो सबसे बड़ा जो मसला हम फेस करते हैं कई दफ़ा हमारा नी स्टिफ हो जाता है। कुछ लोगों का नी थर्टी डिग्री पर स्टिफ हो जाता है, कुछ लोगों का नी फोर्टी, कुछ लोगों का फिफ्टी, कुछ लोगों का सिक्सटी। ऐसे में हम अपने पेशेंट को सजेस्ट करते हैं कि थोड़ी सी aggressive and advance stretching exercise करें। नंबर वन एक्सरसाइज के अंदर हम नी के नीचे कोई टावल रोल करके रख लेते हैं और असिस्टेंट की मदद से हम पेशेंट को फोर्सफुली स्ट्रेच करते हैं, फोर्सफुली स्ट्रेच करते हैं और उसको टेन सेकंड का होल्ड करते हैं। टेन बाई टू रेपिटेशन सात दिन में तीन से चार दफ़ा करते हैं। नंबर टू एक्सरसाइज के अंदर हम पेशेंट कहते हैं कि अपनी थाई को पकड़ लें और जिस एंगल में नी लॉक हुआ है वो अपनी आर्म पर रखते हैं और आहिस्ता आहिस्ता अपने बॉडी वेट के साथ नी को नीचे लेके जाने की कोशिश करते हैं। इस तरीके से हम उसकी Knee Bending को बढ़ाने की कोशिश करते हैं। देखा यह गया है कि अगर दो से तीन हफ्तों के अंदर टेन बाई टू रेपिटेशन का ये एक्सरसाइज करें तो आपकी Knee Bending बहुत तेज़ी से इंप्रूव हो जाती है।